Welcome to the Pace Pharma Academy. इस वीडियो लेक्चर में हम सीखने वाले हैं कैप्सूल्स। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कैप्सूल क्या है वो जान लो। कैप्सूल जो है वो सॉलिड डोसेज फॉर्म है। जो ये पार्ट है उसे कहते हैं बॉडी, और इसे ये जो पार्ट है उसे कहते हैं कैप। और ये जो पूरा आउटर पार्ट है वो किससे बना होता है? शेल से, मतलब वो एक शेल ही है। ओके, वो किससे बना होता है? जिलेटिन से, जिलेटिन से। ओके, ये जो शेल है इसके अंदर अंदर क्या होता है, ऐसे करके हमारा ड्रग सब्सटेंस। ओके, क्या होता है? ड्रग। ओके, ये पार्ट बॉडी, ये कैप, ये पूरा शेल। शेल किससे बना होता है? जिलेटिन से बना होता है। और शेल के अंदर क्या होता है? ड्रग। ये जो जिलेटिन है उसके दो टाइप्स होते हैं, एक सॉफ्ट जिलेटिन और एक हार्ड जिलेटिन। सॉफ्ट जिलेटिन में सिर्फ लिक्विड फिल किया जाता है, वेरस हार्ड जिलेटिन में पाउडर फिल की जाती है। ओके, तो इसकी डेफिनेशन क्या होगी? Capsules are solid dosage forms in which drug substance, यहाँ पर drug substance enclose within a hard और soft gelatin. Okay, soft shell generally form from gelatin. अब ये जो शेल होता है, ओके, वो किससे बना है? जिलेटिन से, जो कि हमारी बॉडी में सॉल्यूबल होता है। ओके, क्या होता है हमारी बॉडी में? सॉल्यूबल होता है। अब नेक्स्ट, इसके एडवांटेजेस क्या है? जब भी बात होगी कैप्सूल की तो उसका कंपैरिजन किससे किया जाता है? टैबलेट से। किससे किया जाता है? टैबलेट से। अब देखो, जब भी हम कोई टैबलेट लेते हैं तो उसकी हमें टेस्ट पता चल जाती है कि भाई ये ये टेस्ट है। कभी-कभी टेस्ट कैसी होती है? कड़वी होती है, यानी बिटर टेस्ट होते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, जो छोटे बच्चे होते हैं वो वोमिट कर देते हैं। तो कैप्सूल का उसके ऊपर एक एडवांटेज है कि वो टेस्ट को मास्क कर देती है। ओके, मतलब उसकी टेस्ट हमें नहीं पता चल जाती। ओके, दूसरी बात, उसका जो ऑर्डर होता है वो भी मास्क हो जाता है अनप्लीजेंट ड्रग का, तो इसकी वजह से हम ईजिली एडमिनिस्टर कर सकते हैं। और दूसरी बात, जो पेशेंट होते हैं वो कैप्सूल को ज़्यादा फॉलो करते हैं। ओके, फॉलो करते हैं यानी कैप्सूल लेना ज़्यादा पसंद करते हैं। नाउ देखो, जब टैबलेट का साइज़ जब बड़ा होता है तो वो सॉलो करने में दिक्कत आती है। ओके, तो ये बात कैप्सूल के साथ नहीं होती है। ओके, कैप्सूल क्या है, मॉइस्ट, जब मॉइस्ट होती है तो स्लिपरी हो जाती है, उसकी वजह से क्या, इजी टू सॉलो, राइट। अब जो शेल होता है ऊपर का, शेल्स होता है वो कैसे फिजियोलॉजिकली इनर्ट है और quickly digested in the GIT tract, right. अब जो शेल से हम क्या कर सकते हैं, जो ड्रग्स है उनको हम प्रोटेक्ट फ्रॉम लाइट करते हैं। क्यों करना प्रोटेक्ट फ्रॉम लाइट क्यों करना है? क्योंकि जो ड्रग्स होते हैं ना कभी-कभी ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। ओके, क्या होते हैं? ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। तो ये बात है। अभी they are economical and attractive in appearance, तो पेशेंट कंप्लायंस क्या होगा, ज़्यादा होगा। और जो the bio, bioavailability of hydrophobic drugs can be significantly increase when formulated into soft gelatin capsules. मतलब क्या, जो हाइड्रोफोबिक ड्रग्स की बायो अवेलेबिलिटी इंक्रीज होती है जब वो सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में इंसर्ट किए जाते हैं। ओके, तो ये कुछ एडवांटेजेस है। Now disadvantages, यहाँ पर डिसएडवांटेजेस में क्या है, जब भी कोई भी जो हमारा ऊपर शेल होता है, ओके, अगर उसमें हाइग्रोस्कोपिक ड्रग होगा तो वो क्या करेगा, the drug substance that are hygroscopic absorb water from capsule shell and making it brittle. क्या करेगा उसको, ब्रिटल बनेगा, hence not suitable for filling into capsule. Okay, तो जो हाइग्रोस्कोपिक ड्रग्स है वो नॉट सुटेबल है। ओके, और the concentrated solution that are required for previous dilutions are unsuitable because if administer it leads to irritation. तो जो कॉन्सेंट्रेशन सॉल्यूशंस है वो क्या करेंगे, उनको डाइल्यूशन की ज़रूरत होगी तो फिर वो हो नहीं पाएगा इसमें। अगर जो कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है वो ज़्यादा मतलब इमीडिएट एक्ट करके वो क्या होगा, इरिटेशन कॉज होगा। ओके, स्टमक में, वो हम आगे डिस्कस कर लेंगे इन डिटेल। अभी देखो क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन है ऑफ कैप्सूल। अब यहाँ पर दो मैंने जिलेटिन का कैप ये किया था, एक हार्ड टाइप का होता है कैप्सूल और एक सॉफ्ट टाइप की कैप्सूल होती है। जो सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल होता है, ओके, वो प्रिपेयर किसी के किया जाता है, प्लेटिंग प्रोसेसर से और by rotary die processor in which they are form, fill and seal in a single operation. ये इंपॉर्टेंट है, सिंगल ऑपरेशन सिर्फ होता है उसमें, लेकिन ऐसा हार्ड जिलेटिन के कैप्सूल पे नहीं होता। Okay, soft gelatin capsules are fill with the liquids, ये एक इंपॉर्टेंट है। Okay, fill with the liquids only, whereas hard gelatin capsules fill with the powder, granules और पेलेट्स। ये डिफरेंस है ज़्यादा। ओके, तो soft gelatin capsule single operation में बनता है, only fill with the liquids, लेकिन hard gelatin fill, fill with the powders, granules and pellets, ये याद रखना। ओके, और हाँ, और एक बात, ये जो हार्ड जिलेटिन कैप्सूल है ना, तो इसको याद रखना। देखो ये जो फॉर्म है ना, कवर, वो कैसा होता है, हार्ड, जो कि हम नॉर्मल जो लेते हैं ना वो हार्ड जिलेटिन कैप्सूल से बनता है ऐसा। जिस जिस टैबलेट में, जो सॉरी, जिस जिस कैप्सूल में ऐसी कवरिंग होती है वो क्या होती है, हार्ड जिलेटिन होती है। ओके, ओके, ये हुआ। अब डिफरेंस देखते हैं इन दोनों में क्या डिफरेंस है हार्ड जिलेटिन कैप्सूल और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में। यहाँ पर देखो, पहले इमेज देखते हैं। ओके, ये इमेज जो है वो हार्ड जिलेटिन के, और ये जो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं इसको जूम नहीं कर पा रहा हूँ एक्चुअली। हम्म, ये देखिए, ये जो आपको देखते हुए पता चल रहा है कि ये जो है इमेजेस है, यानी ये जो कैप्सूल है वो सॉफ्ट बनी है। जैसे यहाँ पर आप देखो, ये जो है ना वो हार्ड हार्ड टाइप की बनी है, जो कि ये देखो, ये जो है ना ये क्या है बनी है हार्ड टाइप का, और ये जो है यहाँ पर ये कैसा है, सॉफ्ट लग रहा है थोड़ा। ओके, तो फिर इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इसमें क्या होता है, दो बॉडी पार्ट होते हैं हार्ड जिलेटिन में, एक बॉडी और दूसरा कैप पार्ट, जो कि मैंने ऑलरेडी बोला। और इसमें सिंगल पीस होता है, मतलब ऐसे करके एक सिंगल ऑपरेशन के थ्रू बनाया जाता है। अभी hard gelatin capsule are use to fill dry and powder materials. ये हमेशा याद रखना कि इसमें पाउडर्स, ग्रैन्यूल्स और पेलेट्स हो सकते हैं हार्ड जिलेटिन में, बट सॉफ्ट जिलेटिन में नहीं होता, वो सिंगल ऑपरेशन में होता है और उसमें सिर्फ लिक्विड्स ही रहता है। Okay, soft gelatin are usually mainly for oil based solutions और मेडिसिन, एक याद रखना। अब इसका रेशियो क्या होता है जिलेटिन एंड प्लास्टिसाइजर का? इन हार्ड जिलेटिन में 0.4 टू 1 होता है, वेयर एज इसमें डबल होता है 0.8 टू 1, ये इम्पोर्टेंट। ओके, तो हार्ड जिलेटिन कैप्सूल जो है डिफरेंट डिफरेंट साइज़ की होती है, लेकिन ये जो सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल है वो लिमिटेड साइज़ में ही अवेलेबल रहती है। ओके, तो now hard gelatin capsule available in cylindrical shape, but ये ओवल में भी है, राउंड में है, राउंड में भी है और ट्यूब लाइक शेप में भी प्रेजेंट रहती है। तो इसका जो मॉइस्चर कंटेंट होता है वो लोअर रहता है और हार्ड जिलेट सॉफ्ट जिलेटिन में ज़्यादा रहता है। Okay, they are manufacture by dipping method, whereas ये rotary dry process, plate method और बबल और एक्वाजेल मेथड से भी प्रिपेयर किया जा सकता है सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल। अभी ब्लूम जेल यानी जेल स्ट्रेंथ, तो ये इसको आप ज़रा समझने के लिए देखो क्या होता है कि जो जिलेटिन होता है, हम्म, या फिर ऐसा आप समझ लो कि ये मेरे पास सपोज यहाँ पर इसमें मेरी ऐसी जेल प्रेजेंट है। ओके, ये ऐसी जेल प्रेजेंट है। ओके, ये एक जेल प्रेजेंट है, राइट। अब इसकी मुझे ना विस्क मतलब ऐसा देखना है कि इसमें कितनी क्रॉस लिंकिंग है, जो कि मतलब अभी ऊपर से अगर अरे यार ठीक है, ओके, हम देख लेंगे। देखो क्या होता है कि कोई भी जेल होती है, जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर आप देखो, ओके, ये जो जेल से यहाँ पर कितना कोहेसिव फोर्स प्रेजेंट है वो हमें मेजर करना पड़ता है। अब कोहेसिव मतलब सिमिलर में कितना है, दो पार्टिकल्स है सिमिलर से, उनमें कितना फोर्स है, बॉन्डिंग है, वो मेजर करना पड़ता है। ओके, मैं इसके लिए आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। सपोज़ ये मेरा एक जेल है, ओके, तो जेल में क्या होता है, वो थोड़ा ज़्यादा विस्कस होता है। विस्कस और जिलेटिन में क्या मोस्टली होता है कि उनमें जो क्रॉस लिंकिंग होती है वो ज़्यादा होती है, या, यानी कि उनकी कोहेसिव फोर्स ज़्यादा होती है। और एक, हम्म, और यहाँ पर एक इंस्ट्रूमेंट ऐसा रहेगा, ओके, एक इंस्ट्रूमेंट ऐसा रहेगा और ये इंस्ट्रूमेंट नीचे नीचे इसको मैं जितना फोर्स लगाऊंगा नीचे, ओके, तो ये क्या होगा, ये नीचे नीचे जाएगा और एक टाइम आएगा कि मतलब ये जो क्रॉस लिंकिंग है वो ब्रेक होना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, तो ये बात है कि हम यहाँ पर ब्लूम स्ट्रेंथ मतलब कोहेसिव फोर, कोहेसिव स्ट्रेंथ कितनी है जिलेटिन की वो मेजर करते हैं, और वो प्रोपोर्शनल टू क्या होती है, molecular weight of the gelatin. ये कुछ इतना डिफिकल्ट नहीं होता। यहाँ पर इस डायग्राम में आप देखिए, यहाँ पर ये जो जेल है, ये जो जेल है इसमें ये जो रॉड है वो इंसर्ट किया जा रहा है और एक टाइम पर आएगा वो मतलब जितने भी, जैसे जैसे ज़्यादा प्रेशर लगाओगे वो नीचे नीचे दबता चले जाएगा। ओके, तो उसके लिए एक वैल्यू होती है। और हाँ, उसके लिए पहले आप ब्लूम, ब्लूम और जेल स्ट्रेंथ की डेफिनेशन समझ लो। It is a measurement of the cohesive strength of the cross linking that occurs between gelatin molecules. जितने भी जिलेटिन मोलिक्यूल्स है उनकी कोहेसिव स्ट्रेंथ हम मेजर करते हैं बाय ब्लूम स्ट्रेंथ और जेल स्ट्रेंथ से। ओके, अब ये मेजरमेंट कैसे होती है, इसमें क्या इंपॉर्टेंट है कि जिलेटिन जेल का परसेंट कितना होता है, six point six seven that has been held for ten degree Celsius for seventeen hours. Okay, अब हार्ड जिलेटिन की कितनी स्ट्रेंथ होती है, कितनी होनी चाहिए, अगर 200 से 250 ग्राम तक होनी चाहिए तो ही वो हम यूज़ कर सकते हैं या फिर नहीं यूज़ कर सकते। In case of soft gelatin 150 gram उसकी स्ट्रेंथ होनी चाहिए, तभी हम उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर ज़्यादा होगी या फिर कम होगी तो नहीं यूज़ करेंगे। ओके, तो आप समझ गए ब्लूम स्ट्रेंथ। अब देखो यहाँ पर आपको थोड़ा अच्छा समझ में आएगा। ये रॉड, ये जिलेटिन है जिसमें हम थोड़ा थोड़ा प्रेशर से वो उसकी वैल्यू तब हमें पता चल जाती है कि कितनी आएगी। ओके, जो कि सॉफ्टवेयर से हमें पता चल जाता है, इंस्ट्रूमेंट से हमें पता चल जाता है। The cost of the gelatin is directly proportional to its bloom और gel strength, thus it is an important factor of the in the cost of soft capsules. Now देखो ब्लूम जिल Bloom strength of the gelatins are used only when necessary to improve the physical stability of a product for a और फॉर लार्ज कैप्सूल, मतलब उससे हम जो कि फिजिकल स्टेबिलिटी भी हम इम्प्रूव कर सकते हैं। Now plasticiser, अब ये जो प्लास्टिसाइज़र का रोल जो होता है ये क्या करता है, प्लास्टिसाइज़र जो शेल होता है हमारा उसको क्या करता है, इलास्टिक बना देता है और उसकी ब्रिटलनेस और क्रैकिंग को मिनिमाइज़ करता है। ओके, ये mostly soft gelatin, soft gelatin capsule के लिए कॉमनली यूज़ किया जाता है। The ratio of dry plasticizer to dry gelatin determines the hardness of the gelatin shell. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये क्या करता है प्लास्टिसाइज़र, मैं वापस बोलता हूँ, प्लास्टिसाइज़र जेल को मतलब शेल को, जो शेल होता है उसको इलास्टिक बनाता है और उसकी ब्रिटलनेस और क्रैकिंग वैल्यू कम करता है। ओके, दूसरी बात, प्लास्टिसाइज़र मोस्टली कॉमन किसके लिए, सॉफ्ट जिलेटिन के लिए है। Okay, the ratio of dry plasticizer to dry gelatin क्या डिटरमाइन करता है, hardness of the shell. Okay, अब यहाँ पर आप देखो जो हार्डनेस वैल्यू है, अगर 0.4 हमने अभी देखा था जो ratio of glycerin, dry glycerin to dry gelatin hard capsule के लिए 0.4 टू 1 होता है, सॉफ्ट के लिए डबल होता है, यानी 0.8 टू 1। अब इसके यूजेस क्या है, ओरल के लिए, ऑयल बेस के लिए, शेल सॉफ्टनिंग प्रोडक्ट्स के लिए, ऐसे इसके यूजेस है। वैसे मीडियम के लिए oral tube, vaginal oil based, water miscible base और शेल हार्डनिंग प्रोडक्ट्स के लिए है। वैसे ही soft gelatin W tube, vaginal water miscible base और शेल हार्डनिंग प्रोडक्ट्स और those destined primary for cold dry areas. इस मतलब उसके लिए आपको बेसिकली हमें क्या याद रखना है, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल जो होती है मतलब उसमें पाउडर्स फील करते हैं, सॉफ्ट में क्या करते हैं लिक्विड्स, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Okay, now the ratio of water to dry gelatin can vary from 0.7 to 1 to 3 for water to 1, मतलब ड्राई जिलेटिन के लिए 1, depending on the viscosity of the gelatin being use. However जो ज़्यादा भी फॉर्मुलेशन होते हैं उनकी वैल्यू वन टू वन ही होती है। ओके, कुछ एडिशनल कंपोनेंट्स हैं जिलेटिन के, only 50% of the gelatin mass is incorporated into the capsule, मतलब 50% से ज़्यादा हम जिलेटिन कैप्सूल में नहीं डाल सकते। अब ये प्रिजर्वेटिव है मिथाइल पैराबेन और प्रोपाइल पैराबेन, रेशियो क्या होता है उनका four to one, zero point two percent use कर सकती है, उनका रोल जो है प्रिजर्वेटिव। ओके, तो इसमें ये इंपॉर्टेंट है, इसका रोल क्या है, प्रिजर्वेटिव है, उनका पार्ट्स कौन से है, ये GPAT के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, ओके, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल उसके लिए हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो हम थोड़ा एक बार फास्टली रिवाइज कर लेते हैं कि क्या है क्या नहीं सीखा हमने, जो मेन मेन है वही हम सीखेंगे। ओके, देखो हमने क्या बोला कि कैप्सूल सॉलिड डोसेज फॉर्म में ये जो पार्ट है उसको बॉडी कहते हैं। ओके, ये जो पार्ट है उसको क्या कहते हैं, कैप कहते हैं। ये जो आउटर है उसको कहते हैं शेल, राइट, जो कि किससे बना होता है, जिलेटिन से बना होता है, जिलेटिन, जिलेटिन से बना होता है। और जिलेटिन के दो टाइप होते हैं, एक सॉफ्ट और एक हार्ड जिलेटिन। सॉफ्ट जिलेटिन में सिर्फ लिक्विड्स फिलअप किया जाता है, लेकिन हार्ड जिलेटिन में पाउडर, पाउडर पेलेट्स फिल किए जा सकते हैं। ओके, बाद में हमने सीखा उसके एडवांटेज, उसके डिसएडवांटेजेस। बाद में क्लासिफिकेशन में हमने वापस वही रिपीट किया, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल और hard gelatin capsule. Soft gelatin capsule के लिए सिंगल ऑपरेशन में ही बना सकते हैं as compare to hard gelatin capsule को थोड़ा टाइम लगता है। ओके, बाद में हमने यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर देखा कि रेशियो ऑफ जिलेटिन और प्लास्टिसाइजर का 0.4 टू 1 होता है और इसका 0.8 टू 1 होता है। और hard gelatin capsule dipping method से प्रिपेयर की जाती है, उसका मॉइस्चर अपटेक लेस होता है और सॉफ्ट का हाई होता है। ओके, ब्लूम जेल देखा कि ब्लूम जेल क्या है, measurement of the cohesive strength of the gelatin और उसका जो वो जो proportional to the molecular weight of the gelatin रहते हैं, मतलब Bloom gel is directly proportional to the molecular weight of the gelatin. जितना ज़्यादा मोलिकुलर वेट रहेगा ब्लूम स्ट्रेंथ उतनी ही ज़्यादा रहेगी। और हार्ड जिलेटिन के हार्ड कैप्सूल के लिए दो two hundred to two fifty gram तक है और सॉफ्ट कैप्सूल के लिए 150 है। ओके, प्लास्टिसाइजर में हमने देखा, हमने मोस्टली इसकी वैल्यू जो है वो हमने ये किया zero point four to one, zero point eight to one. और ये जो प्लास्टिसाइजर का काम होता है वो शेल को इलास्टिक बनाता है और उसकी ब्रिटलनेस और क्रैकिंग को कम करता है, और वो मोस्टली कॉमन होता है किसके लिए, सॉफ्ट जिलेटिन के लिए। ओके, और यहाँ पर हमने देखा कि मोस्टली 50% से ज़्यादा हम जिलेटिन का मास इंकॉर्पोरेट कैप्सूल में नहीं कर सकते। मिथाइल पैराबेन का रेशियो है four to one, zero point two percent हम यूज़ करते हैं, उनका रोल है preservative. Okay, hard gelatin capsule हम बाद में सीखेंगे। Okay, thank you.